आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जीपी एक्स डेमॉन जी आर टू हंड़ेट आर के बारे में तो बाई इस बाईक के बारे मेरे पास काफी सारे कमेंट सारत की बाई जीपी एक्स डेमॉन जी आर टू हंड़ेट आर जो है यह बाईक इंडिया में लांच होगी या फिर नहीं अगर यह बाईक इंडिया में लांच होगी तो यह बाईक जो है आपको कौन से शोरूम में दिखने को मिल जाएगी तो बाई ऐसे कुछ कमेंट से मेरे पास आ रहे तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपको GPX Demon GR 200R कब तक देखने को मिल जाएगी और आपको इस बाइक का जो प्राइस है वो लगभग कितने रुपए के आज पास देखने को मिल जाएगा और आपको बाइक में कौन कौन से फीचर्स देखने को मिल जाएग GPX Demon GR 200R की पूरी जानकारी फूल डिटेल में पा सकते हैं सबसे पहले बात कर लेते हैं GPX Demon GR 200R के प्राइस के बारे में तो बाइए जो बाइक है ये आपको लगभग इंडिया में 1.80 लाग के आसपास एक शोरूम दिखने को मिल जाएगी अगर ये बाइक इंडिया में बात कर लेते हैं कि आपको GPX Demon GR 200R जो है लगभग कब तक इंडिया में देखने को मिल जाएगी तो बाइए अभी तक जो है GPX की ओर से कोई भी ऑफिशियल नहीं है कि GPX Demon GR 200R जो है इंडिया में लांच होगी या फिर नहीं क्योंकि बाइए अभी तक जो है GPX का जो शोरू अभी अभी confirm नहीं है कुच भी अता पता नहीं है कि ये बाइक लॉंच होगी या फिर नहीं लेगिन भाइए अपको किसी भी पिश भी कम्प्री के साथ लॉंच होती हुई देखने को मिल सकती है जैसे कि GPX जो है यमा के साथ के đियम के साथ होनडा के साथ किसी के भी साथ सकता है तो अब हम बात कर लेते हैं कि आपको GPX Demo and GR200R में कौन कौन से feature देखने को मिल जाएंगे तो बाई आपको इस bike में fully digital meter console देखने को मिल जाएगा जिसमें कि आपको काफी सारे feature देखने को मिल जाएंगे जैसे कि आपको इस bike के meter console में speedometer, takeometer, trip meter, odometer या फिर और भी बहुत सारे features आपको इस bike के meter console में देखने को मिल जाएंगे और बाई आपको इस bike में fully LED का setup देखने को मिलेगा यानि कि आपको इस bike में LED के head lamp, LED के tail lamp और LED के indicator भी देखने को मिल जाएंगे यानि कि भाई आपको GPX में fully LED का setup देखने को मिल जाएगा जो कि काफी अच्छी बात रहने वाली है GPX की ओर से और आपको इस bike में front और rear दोनों में disc देखने को मिल जाएगी साथ में आपको इस bike में device channel ABS देखने को मिल जाएगा और भाई आपको इस bike के front में 100 mm के tire और आपको इस bike के rear में 140 mm के tire देखने को मिल जाएगे 17 inch के alloy wheels के साथ और आपको दोनों tire 13 tubeless देखने को मिल जाएगे और भाई आपको इस bike के front में UHD का fork देखने को मिल जाएगा जैसे कि आपको KTM RC में या फिर KTM Duke में मिल जाता है तो भाई आपको इस bike में UHD का fork देखने को मिल जाएगा लेकिन आपको इस bike में WP का upside down का fork नहीं मिलेगा वो किसी और company का रहेगा और आपको इस bike के rear में monoshock absorber देखने को मिल जाएगे और भाई आपको इस bike में split seat देखने को मिलेगी जिससे की जो height है वो काफी अच्छी हो जा रही है बाइक की फिलियन की तो अब हम बात का लेते हैं GPX Demo on GR200R के engine के बारे में तो भाई आपको इस bike में 198cc का liquid cool 4 stroke 2 valve single cylinder engine देखने को मिल जाएगा और आपको इस bike में 5E देखने को मिलेगा जो की BS6 compliant engine के साथ इंडिया में launch होगा और भाई आपको इस bike में लगभग 19 BHP के आसपास maximum power देखने को मिल जाएगा और लगभग आपको इस bike में 16 NM के आसपास torque देखने को मिल जाएगा पावर फिगर में आपको थोड़ा बहुत अंतर देखने को मिल सकता है भाई जब ये bike इंडिया में launch होगी तो आपको लगभग थोड़ी बहुत तो power drop देखने को मिली जाएगी और आपको इस bike में single cylinder 6 speed gear box देखने को मिल जाएगा लेकिन भाई आपको इस bike की जो power figure है वो काफी कम देखने को मिलेगी जैसे की जो power figure आपको KTM RC में मिलती है आपको उससे काफी कम power figure GPX में देखने को मिलेगी ये जो bike है ये look के मामले में सिर्फ KTM को beat कर सकती है लेकिन power figure के मामले में ये KTM को हाथ भी नहीं लगा सकती GPX Demo on GR200R की पूरी जानकारी के लिए मैंने नीचे लिंक दे रखा अब एफसाइड का वहाँ जाकर आप GPX Demo on GR200R की पूरी जानकारी फूल डिटेल में पा सकते हैं तो भाई उमेद करते हैं कि यह वीडियो आपको पसंद आ गया हो तो मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई